हेलो, इन दिस वीडियो, I am going to tell that how can we calculate the opening capital, जब आपको closing capital दी जाए, तो आप opening capital कैसे calculate कर सकते हो, इसमें हम यह देखते हैं, सबसे पहले हम statement पढ़ते हैं, A and B are partners, sharing profit and losses in the ratio of 2 is to 1, उनकी ratio आपस में 2 is to 1 थी, उनकी capital at the end of the financial year were 3,50,000 and 2 lakh respectively, उनकी end में जो capital थी, at the end of the financial year, वो 3,50,000 और 2,00,000 थी, उनकी जो drawings हैं, वो 30,000 and 20,000 थी सारे साल की, profit जो उनमें already distribute कर दिया गया था, वो 30,000 है, they forget to take interest on capital at the rate of 10% per random, उनने याद भूल गया था, जब उनने closing capital find out की, तो उनने उसमें interest on capital लगाना याद भूल गया था, तो हमने अब interest on capital पता करना है, तो यह हमारी closing capital है, उनने साफ साफ लिखा हुए at the end of the financial year, इसका मतलब यह हम closing capital है, और हमें पता क्या करना है, interest on capital, हमेशा आप interest opening capital पे ही देते हूं, जो आपने सारा साल पैसा यूज किया, आप उसके उपर ही interest होगे, तो अगर आपको closing capital दी गई है, तो आपने उससे क्या डूनना है, opening capital, और वो कैसे डूनना है, जिस तरह से, वो opening से closing पर आये थे, उन्होंने जैसे-जैसे closing capital निकाल दी थी, उसी तरह से आप closing से opening तक चले जाओगे, जो जो भी लेके, वो opening से closing तक पहुंचे थे, आपने वो ही लेके closing से opening तक चले जाना है, तो आई देखते हम कैसे calculate करते हैं, सबसे पहले हम A और B की closing capital लिख लेंगे, उन्होंने सिरफ द सिरफ दो चीजे लेके, कौन सी दो चीजे लेके, एक तो drawings लिए उन्होंने और एक क्या लिया हुआ है, profit लिया हुआ है, drawings और profit को लेके, वो opening से closing तक पहुंची है, तो मैं सबसे पहले उपर कौन सी capital रखूँगी, closing capital रखूँगी, जब वो opening से closing तक जाने वाले थे, तो उ मैंने drawings को add कर दिया है, क्योंकि मैं नीचे से उपर की तरफ जा रही हुँ, closing से opening तक तरफ जा रही हुँ, तो that's why मैं ultra react करूँगी, drawings को मैं add कर दूँगी, अब जो उन्होंने profit distribute किया था, वो 30,000 था, और इस 30,000 profit को अवेस अन्होंने 2 is to 1 की ratio में ही distribute किया होगा, तो उन्ह उन्होंने जो profit plus किया था, opening से closing तक जाते वक्त, मैंने closing से opening तक आते वक्त, उस 30,000 को 2 is to 1 की ratio में A और B में बांड दिया, उन्होंने 20,000 और 10,000 को plus किया होगा, मैं उस 20,000 और 10,000 को less कर दूँगी, तो इस तरह से मैं closing capital से opening capital तक आ गई, जो मैंने opening से closing तक जाते वक्त, जो यह plus minus करने के बाद, 3,50,000 में 30,000 plus किया, 20,000 minus किया, तो मेरे पास 3,60,000 आ गया, in the same way, B की capital में भी मैंने ऐसे ही किया, तो मेरे पास opening capital 2,10,000 आ गई, अब यह capital opening capital है, और उस पे मैं interest पता कर सकती हूँ, तो मेरा interest on capital 10%, 3,60,000 पर 10%, 36,000, and 2,10,000 पर 10%, that is 21,000, तो मेरा interest on capital आ गया, इसका मतलब जब भी हमें statement में closing capital दी जाए, और हमें interest on capital लेना भूल गया हो, और यह बोला जाए कि interest on capital find out करो, तो मैं सबसे पहले opening capital निकालूंगे, opening capital निकालने के लिए, जो जो उन्होंने opening से closing तक जाने के लिए किया होगा, वो ही मैं closing से opening तक आने के लिए कर लूँगे, लेकिन उल्टे reaction से, उन्होंने drawings minus की थी, और profit को plus किया था, अविस से closing तक जाने के लिए, मैंने closing में से drawing एड कर दी, और profit को less कर दिया, इस तरह से मेरे पास capital at the beginning आ गई, और मैं इस पे interest लगा सकती हूँ, thank you.